हेलो बच्चा पार्टी, कैसे हैं आप सभी? आज हम देखने जा रहे हैं Class 8 Civics का चैप्टर Understanding Laws। और आज का हमारा ये टॉपिक हमें यह बताएगा कि जिस तरीके से हमें हमारा घर पे बना हुआ खाना पसंद नहीं आता, ठीक है, ठीक उसी तरीके से कई बार गवर्नमेंट ऐसे लॉज हमारे लिए बना देती है जो हमें पसंद नहीं आते। स्टार्टिंग में वो लॉज हमें बड़े ठीक ठीक लगते हैं, पर जब, अ, उनको इम्प्लीमेंट किया जाता है तब पता पड़ता है कि हाँ अरे ये क्या बना दिया गंदा सा। ठीक उसी तरीके से आज हमारा टॉपिक है Unpopular and Controversial Laws। कुछ ऐसे लॉज के बारे में हम जानेंगे जिन्हें बना तो दिया गया, ठीक है, बट इंप्लीमेंट होने के टाइम हमें पता पड़ा कि अरे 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 गलती कर दी, ये थोड़ी बनाना था, ठीक है। <laughs> तो आज का हमारा टॉपिक इसी बारे में है। देखो बच्चों, क्या होता है ना कि, अ, जैसे कि आपकी मम्मा ने कुछ आपके लिए खाने को बनाया, बहुत मस्त सा एकदम यूँ मतलब क्या मतलब मुँह में पानी आ गया कि क्या ही बना दिया आज तो, ठीक है। अब वो बन रहा है, आपको बनते बनते अच्छा लगा, उसकी अच्छे से ग्रेटिंग वगैरह कर दी आपके लिए, अच्छे से उसे सजा के और मम्मी ने आपके सामने उसे सर्व कर दिया, ठीक है। आपने उसको खाया, ठीक है, खाते ही आपको उसके अंदर नमक ज्यादा लगा, आपने बोला आ, ये क्या बना दिया। ठीक उसी तरीके से क्या होता है ना, कई बार गवर्नमेंट ऐसे लॉज बना देती है जो हमें दिखते तो बड़े अच्छे अच्छे कि अरे वाह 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 गवर्नमेंट ने क्या ही बनाया, क्या ही बनाया, फिर बाद में पता पड़ता है कि अच्छा गवर्नमेंट ने हमें बना दिया है, <laughs> ठीक है। मतलब बेसिकली गवर्नमेंट ने लॉ ऐसा बना दिया जो लाइक है ना, लाइक जब हम उसको इंप्लीमेंट करें तब हमें पता पड़ा कि हाँ ये लॉ तो बनना ही नहीं चाहिए था, ठीक है, इसके अंदर इतनी सारी कमियां, ये क्यों बना दिया गवर्नमेंट ने। अब ऐसे में लोगों को लगता है कि नहीं गलत है, गवर्नमेंट ने गलत बनाया, तो लोग क्या करते हैं, लोग उसके बारे में एक्सप्रेशन देना शुरू कर देते हैं, हाँ हाँ मजा नहीं आया, गवर्नमेंट ने अच्छा नहीं बनाया, फिर से बनाओ, ठीक है। तो ये चीज आज हम देखते हैं। तो चलो शुरुआत करते हैं। Parliament passes a law constitutionally valid and hence legal. Parliament ने कोई कानून बनाया, ठीक है, कानून बढ़िया दिखने में एकदम यूँ एकदम लल्लन टॉप था, ठीक है, दिखने में बढ़िया मज-, मस्त था, एकदम देखने में मजा आ गया, ठीक है। पर कई बार ऐसा होता है कि कानून तो जो था वो लीगल था, बहुत अच्छी तरीके से उसने सब कॉन्स्टिट्यूशनल जो एकदम स्ट्रक्चर था उसको भी फॉलो किया था, किसी को भी ब्रीच नहीं किया था, पर धीरे-धीरे वो क्या हो गया, बहुत ही ज्यादा Unpopular और अनएक्सेप्टेबल हो गया लोगों के लिए। क्यों? क्योंकि लोगों को उसके अंदर की जो कमियाँ हैं वो उसके इंप्लीमेंट होने के बाद पता पड़ने लगी, ठीक है। तो ऐसे में लोगों को गवर्नमेंट के इंटेंशंस के ऊपर शक होने लगा कि इस दाल के अंदर तो कुछ काला है, मतलब इस गवर्नमेंट के इंटेंशन सही नहीं है इस लॉज को लेके। ये लॉ जो गवर्नमेंट लेकर आई है ना, वो कहीं ना कहीं हमारी फ्रीडम, इक्वालिटी इसको हर्ट करने वाली है। अब लोग बोलते हैं तो क्या करें, तो चलो शुरुआत करते हैं हमारे सबसे फेवरेट प्रोटेस्ट की। मतलब अब हम क-, चालू करेंगे आंदोलन। बेसिकली हम कह देंगे कि नहीं चाहिए हमें ये लॉ, ले जाइए वापस। तो अब यह बताने के लिए कोई एक्सप्रेशन भी तो होना होगा, तो वो देखते हैं। हमें गवर्नमेंट की इंटेंशन पसंद नहीं आती तो उसे हम एक्सप्रेस करते हैं क्रिटिसाइज करके। हमने गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज करना, करना शुरू किया कि अरे ये क्या बना दिया, हमें, हमने कहा था ये बनाने के लिए, तो चलो कह दिया, तो ये क्या बना दिया, कुछ अच्छा बना दे, बनाना था तो ठीक है।
उसके बाद हम क्या करेंगे, पब्लिक मीटिंग्स को होल्ड करना शुरू कर देंगे। फिर हम देखेंगे न्यूज़पेपर्स, रिपोर्ट, टीवी, हम मीडिया को बेसिकली टारगेट करना शुरू करेंगे ताकि मीडिया जो है वो हमारी जो प्रॉब्लम्स है उसको आगे लेके जाए कि हाँ लॉ बना दिया है गवर्नमेंट ने, पर ये लॉ हमें अच्छा नहीं लग रहा है, इस लॉ को वापस से गवर्नमेंट को पीछे लेना होगा। आप जब अपने है ना पेरेंट्स से बात करेंगे तो आप कुछ समय पहले भी अभी एक किसी लॉ के साथ ऐसा हुआ है, आपका ये काम है कि आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि आखिर वो कौन सा लॉ था जो अभी गवर्नमेंट ने वापस लिया है, कुछ फार्म लॉस करके कुछ ऐसा कुछ था, देख लेना, ठीक है, आप कमेंट सेक्शन में बताना भी है, ठीक है। तो अब बात आती है कि हाँ पसंद नहीं आया, आपने क्रिटिसाइज किया, पर ये चीजें आप क्यों कर पा रहे हो? क्योंकि आप कहाँ रहते हो, डेमोक्रेसी में रहते हो। अब ऐसे तो लाइक डिक्टेटर है, जैसे वो नॉर्थ कोरिया के वो छोटी छोटी आंखों वाले सर है, तो अब वो नॉर्थ कोरिया वाले जो छोटी आंखों वाले हैं तो उनकी पूरी उस कंट्री के अंदर कोई भी उनके अगेंस्ट है ना कोई भी सवाल जवाब कुछ नहीं कर सकता। कुछ बना दिया तो बस बना दिया, काम खत्म, पसंद आता है ठीक है, नहीं आता है तो भी यही है, खत्म कहानी। पर आप है ना एक डेमोक्रेसी के अंदर ये चीज क्यों कर पाते हो? क्योंकि डेमोक्रेसी है आपको आजादी देती है डिबेट करने की। अगर कोई चीज गलत बनी है, गवर्नमेंट ने गलत खाना बना दिया है, तो आप गवर्नमेंट को कह सकते हैं कि हाँ ये जो है गलत है, आपको इसको चेंज करना पड़ेगा। डेमोक्रेसी कहती है citizens can express their unwillingness to accept repressive laws framed by the parliament. तो डेमोक्रेसी कहती है कि जो हमारी जनता है ना वो अपनी अनविलिंगनेस मतलब अपनी अनिच्छा जता सकती है उस लॉ के ऊपर जो उन्हें पसंद नहीं आता है, और ऐसे में जो पार्लियामेंट है ना उसको उस लॉ के ऊपर काम करना ही करना होगा। तो बेसिकली हम क्या देखते हैं कि गवर्नमेंट के ऊपर हम प्रेशर बना सकते हैं। कैसे बना सकते हैं? उसे हम क्रिटिसाइज कर सकते हैं मीटिंग्स में, उनके लिए मीडिया को यूज कर सकते हैं। जो मीडिया है वो फर्दर जाके क्या करेगा, गवर्नमेंट के ऊपर एक प्रेशर बिल्ड करेगा। अब बात आती है कि सर हाँ समझ में तो आ गया कि हाँ जो कुछ ऐसे लॉज होते हैं जो कभी-कभी Unpopular हो जाते हैं, क्लियर है, क्लियर है, पर एक एग्जाम्पल हो जाता तो मजा ही आ जाता। तो ठीक है, हम एक एग्जाम्पल लेते हैं म्युनिसिपल लॉज का। म्युनिसिपल लॉज बनाए गए, ठीक है। अब बेसिकली म्युनिसिपल लॉज जो है वो कैसे काम करते हैं वो जान लेते हैं। जैसे आपकी जो डिस्ट्रिक्ट है, आपका जो जिला है, उस जिला के अंदर म्युनिसिपालिटी काम करती है। अब ये जो म्युनिसिपालिटी है ये क्या कहती है कि हमारे जो स्पेस है, मतलब जितना भी स्पेस वो कवर करती है, उस स्पेस के अंदर कहीं पे भी हॉकर्स और जो वेंडर्स है ना वो इस स्पेस का यूज नहीं कर सकते। देखो हमारी सिटीज के अंदर एक ऐसा बाजार होता है जहां पे हम जाते हैं तो आपको पता होगा ना कि एकदम छोटी छोटी सी तंग गलियां होती है, फिर भी यहाँ पे भी एक हॉकर खड़ा होता है, यहाँ पे भी एक वेंडर खड़ा होता है, मतलब छोटे छोटे से थैले वगैरह वो लगा के खड़े होते हैं रोड के ऊपर। ओके, उससे क्या होता है ना कि जो रास्ता होता है वो भी रुक जाता है और बेसिकली उससे है ना वहां पे गंदगी भी हो जाती है, ठीक है। वो लोग जो गंदगी फैलाते हैं तो उसके कारण क्या होता है ना पूरा का पूरा जो स्ट्रीट है वो भी गंदा हो जाता है, लोगों के पास जगह नहीं बचती, जैम होते हैं वहां पे, तो बहुत सारी प्रॉब्लम होती है। तो म्युनिसिपल लॉज कहते हैं कि कोई भी हॉकर, कोई भी वेंडर जो है ना वो हमारे इस स्पेस के अंदर आके खड़ा नहीं हो सकता है, ठीक है। पर अब बात आती है कि क्या ये म्युनिसिपल लॉज सही थे?
तो देखते हैं। आपको ये पता होगा बच्चों कि जो हॉकर्स और जो वेंडर्स होते हैं बेसिकली ये अपनी लिविंग के लिए काम कर रहे हैं, इनके पास यही रोजगार है, इनका यही काम है। अब बात आती है अगर म्युनिसिपल लॉस के कारण म्युनिसिपालिटी ने इन्हें वहां से हटा दिया तो कहीं ना कहीं इनका एक बेसिकली जो रोजगार का साधन था जिनसे इनका घर चल रहा था वो भी तो खत्म होगा, कई सारे लोग बेरोजगार हो जाएंगे, ठीक इसी चीज के कारण, म्युनिसिपल लॉस के कारण, ठीक है। और आपको पता हो हॉकर्स होते हैं, जो वेंडर्स होते हैं ना, वो आपको बहुत ही चीप रेट के अंदर बहुत सारे गुड्स प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। आप अभी चले जाइए किसी भी, लेट सपोज किसी भी बड़े से मॉल के अंदर आप चले जाओ क्लोथ्स लेने के लिए, कुछ भी लेने के लिए, वहां पे क्या आप नेगोशिएट कर सकते हो? नहीं नेगोशिएट कर सकते। पर आप लोगों को देखेंगे जो लोग वहां मॉल के अंदर नेगोशिएट नहीं कर रहे ना, वो हॉकर्स और वेंडर्स से नेगोशिएट करते आपको दिख जाएंगे। क्यों? क्योंकि उनका ये मानना है कि यहाँ पे हम नेगोशिएट कर सकते हैं, उस मॉल में हम नेगोशिएट नहीं कर सकते हैं। तो आप समझ सकते हो कि इनकी जो सिचुएशन है ये बहुत ही ज्यादा क्रिटिकल होती है। तो ऐसे के अंदर म्युनिसिपालिटी के जो लॉज है कि हाँ हमें इन्हें हटा देना चाहिए, क्या वो सही होंगे? तो इस चीज के ऊपर डिबेट चलता है, ठीक है। अब कुछ लोग ऐसे थे जिनका मानना था कि हमें इन जैम के वजह से, गंदगी की वजह से, बेसिकली जो रोडें छोटी हो गई इसके वजह से प्रॉब्लम है। और कुछ लोगों का ये भी कहना था कि कोई दिक्कत नहीं है, इनकी लाइफ चलती है, ये हमें गुड्स प्रोवाइड करते हैं बड़े ही चीप रेट्स के अंदर, हम इनकी लाइफ बेसिकली इनकी जो लिविंग है उसको हम उजाड़ नहीं सकते हैं। तो ऐसे क्या दो ग्रुप बन गए। अब ये जो दो ग्रुप है इनके बीच में क्या चलता है, डिबेट चलता है, और ऐसे में बात पहुंच जाती है कोर्ट तक, ठीक है। अब बात आती है कोर्ट तक। अब यह जो चीज है कि उस लॉ को फर्दर कुछ उसमें अमेंडमेंट करना है कि नहीं करना है, उस लॉ को बेसिकली चेंज करना है कि नहीं करना है, वो डिसाइड करेगा कोर्ट। कोर्ट जो है दोनों पक्षों की दलीलें सुनता है, मतलब क्या है, दोनों जो साइड से उनकी अपील सुनता है कि क्या यह जो कह रहे हैं वो सही है, क्या लोगों की ये जो जैम वाली ये दिक्कत ज्यादा सही थी कि ये जो लिविंग वाली जो दिक्कत है वो ज्यादा सही थी। अब ये कोर्ट के ऊपर है, अब ये कोर्ट डिसाइड करेगा कि आखिर हमें क्या निर्णय लेना चाहिए। The court has the power to modify or cancel law if it finds that they don't adhere to the constitution. तो जो कोर्ट है ना, ये कोर्ट का काम है कि अगर कोई लॉ Unpopular हो जाता है, अगर कोई लॉ कंट्रोवर्शियल हो जाता है, तो कोर्ट उस पिक्चर में आता है। जो लोग हैं वो कोर्ट के पास पहुंचते हैं कि कोर्ट कोर्ट ये क्या कर दिया गवर्नमेंट ने, क्या लॉ बना दिया, ठीक है। तो कोर्ट कहता है कि मैं हूं ना, मैं देखता हूं अभी। तो फिर जो कोर्ट है वो क्या कर सकता है, कोर्ट जो है उस लॉ को मॉडिफाई कर सकता है, चेंज कर सकता है। और इवन अगर कोर्ट को लगता है कि वो कॉन्स्टिट्यूशन के ही अगेंस्ट में जा रहा है, कॉन्स्टिट्यूशन स्ट्रक्चर को फॉलो नहीं कर रहा है, तो कोर्ट जो है वह क्या कर सकता है, वह उस पूरे के पूरे लॉ को कैंसिल भी कर सकता है। यह कोर्ट की पावर होती है। अब बात आती है कि लोगों का एक्सप्रेशन भी थोड़ा देख लेते हैं ना कि लोग क्या करते रहते हैं उस टाइम पीरियड के अंदर, क्योंकि बेसिकली एक्सप्रेशन देखना होता है। अब जैसे कि हम ये देख पा रहे हैं कि ये भी कुछ आंदोलनकारी है, ये भी कुछ आंदोलन वगैरह कुछ कर रहे हैं, प्रोटेस्ट कर रहे हैं, और ये शायद बीटीएस की भीड़ तो बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है ना। अब बच्चे कहते हैं कि सर इतने सारे लोग जमा हुए हैं तो बीटीएस के लिए हुए होंगे। नहीं बेटा, बीटीएस बीटीएस ऐसा कुछ भी नहीं होता।
इंडियन इंडियंस पे ध्यान दो, ठीक है। इंडियन जो बेसिकली आपको इंडियन आर्ट एंड कल्चर देखने को मिलेगा ना लाला, वो कहीं देखने को नहीं मिलेगा। और यहाँ जो है ना देश की मिट्टी का स्वाद, वो बेसिकली कहीं नहीं है, ठीक है। ये सारी फर्जी बात है, ठीक है। तो बेसिकली ये लोग क्या कर रहे हैं, ये लोग भी प्रोटेस्ट कर रहे हैं, बीटीएस के लिए भीड़ नहीं जमा कर रहे। और ये तो आपको दिख ही रहा होगा, arrest us government politicians student polytechnic students, ठीक है। ये कह रहे हैं कि हमें अरेस्ट कर लो, क्योंकि अरेस्ट करते तो ये नेता बन जाएंगे, ठीक है। बेसिकली क्या है, अगर इनको अरेस्ट कर लिया गया, स्टूडेंट्स को अरेस्ट कर लिया गया, तो ये मुद्दा जो है गवर्नमेंट की नजरों में चला जाएगा, मीडिया उसको उछाल देगी और बेसिकली गवर्नमेंट है ना हर जगह से बदनाम होना शुरू हो जाएगी। फिर हम बात कर लेते हैं, we need to remember that our role as a citizen does not end with the elect the citizens, elect the representative. ये कह रहा है कि हमें है ना हमारा लॉज इतना अपना बेसिकली जो रोल है उसे समझना चाहिए। हमारा रोल जो है ना वो वोट देके खत्म नहीं हो जाता कि वोट दे दिया रिप्रेजेंटेटिव्स को, कहानी खत्म। अब रिप्रेजेंटेटिव जैसे पार्लियामेंट में जाके लॉज बनाना चाहे वो बना सकते हैं, ठीक है। ऐसा नहीं होना चाहिए। बेसिकली होना कैसा चाहिए कि हमें है ना बेसिकली हमारे रोल को समझना चाहिए कि हमारा जो रोल है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है हमारी डेमोक्रेसी के लिए। और इसके लिए हमें क्या करना चाहिए, अगर हमें कोई भी लॉ सही नहीं लगता है तो हमें न्यूज़पेपर और मीडिया का सहारा लेना चाहिए, ताकि हम अपने जो एमपीज हैं, बेसिकली जो हमारे एमपीज हैं उनको हम उनके एक्शंस के लिए क्रिटिसाइज कर सके कि आखिर पार्लियामेंट में जो आपने लॉ बनाया है वो गलत लॉ है, उसको नहीं बनाना था, अगली बार भी मत बनाना और इस बार जो बनाया उसको भी चेंज करवाओ, ठीक नहीं है, ठीक है। ठीक इसी तरीके से हम है ना न्यूज़पेपर मीडिया का यूज कर सकते हैं एमपीज को बोलने के लिए, एमपीज के लिए उनको क्रिटिसाइज करने के लिए, उनके अगेंस्ट में एक्शंस लेने के लिए। बेसिकली समझ में आ चुका, हमें अपनी पावर को समझना होगा ही होगा। It is the extent, involvement and enthusiasm of the people that helps parliament to perform its representative function properly. तो हमें अपने है ना पावर्स को समझना होगा उसके फुल एक्सटेंट तक, हमें ज्यादा से ज्यादा इन्वॉल्वमेंट करनी पड़ेगी, ज्यादा से ज्यादा हमें एंथुजियाज्म रखना पड़ेगा, तभी जाकर हम पार्लियामेंट को बता पाएंगे कि आखिर पार्लियामेंट को किस तरीके से काम करना है। तो बच्चों आज के इस टॉपिक में हमने यह समझा कि कभी-कभी कुछ चीजें ऐसी होती है जो हमें पसंद नहीं आती है, पर ऐसा तो नहीं है ना कि जैसे घर पे अगर खाना पसंद ही नहीं आया और मम्मी ने कहा कि नहीं, कि मम्मी ने कहा कि खाना पड़ेगा और आपने बोला कि नहीं खाऊंगा, फिर मम्मी बोले कि अच्छा नहीं खाओगे तो इधर आओ कुछ और खिला देते हैं आपको। तो ये सारी जो चीजें हैं ये एज एन जोक है और लाइक ये चीजें घर में ही हो सकती है, ठीक है ना। हमारे पार्लियामेंट, हमारी जो रियल लाइफ एक्चुअल लाइफ है ना, वहां पे ये चीजें कंसिडर नहीं हो सकती। गवर्नमेंट कुछ गलत करती है तो गवर्नमेंट को इस चीज को मानना पड़ेगा। वो ऐसे नहीं कह सकती इधर आओ इधर आओ अभी खिलाते हैं, अभी आपको इस लॉ को इंप्लीमेंट करा के बताते हैं, ऐसा गवर्नमेंट नहीं कर सकती।
गवर्नमेंट को समझना होगा, प्रॉब्लम है, काम करो चुपचाप, <laughs> दिक्कत वाली कोई बात है नहीं। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट, कोई भी डिस्कशन होता है तो कमेंट सेक्शन खाली पड़ा है, भर दो इसे। और बेसिकली अगर वीडियोस अच्छे लगते हैं तो इन्हें लाइक करें, कमेंट करें और साथ ही साथ scoreshala के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और साथ ही साथ वो एक बेल आइकन दिख रहा होगा ना, भगवान की घंटी, तो गुरु जी को दक्षिणा दो और घंटी को बजा दो। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू।